Friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ चटपटी मसालेदार आलू मेथी की सब्ज़ी। आप इसे इस तरीके से बनाकर देखना, टेस्ट बहुत पसंद आएगा। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठे के साथ में खा सकते हैं। तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने 350 ग्राम के करीब मेथी ली है, जिसे हमने अच्छे से इस तरीके से कट कर लिया है। इसे ना वॉश करने से पहले कट कर लेना तो वो ईजीली हो जाती है। अब आपको इसे तीन से चार बार अच्छे से पानी में इस तरीके से वॉश करना है, ताकि इसमें थोड़ा बहुत भी जो मिट्टी वगैरह होती है हल्की सी, तो वो अच्छे से क्लीन हो जाएगी। और ऐसा करने के बाद में आप इसे किसी भी चलने वाले बर्तन में इस तरीके से तिरछा करके रख देना, ताकि उसका जो एक्स्ट्रा पानी है ना वापस से प्लेट में आ जाए। और इसी के साथ में यहाँ पर हमने लिए हैं चार कच्चे आलू, जिसे हमने कट करके पानी में डाल के रखा है ताकि ये काले ना पड़े। अब ये मेथी ज़्यादा लग रही होगी, बट ये बनने के बाद कम हो जाती है, तो इतना आप रखना। अभी कढ़ाई में आपको लेना है तेल। तो तेल अभी यहाँ पर हम अच्छे अमाउंट में लेंगे, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। और इसे ना आप पहले गर्म होने देना। तो जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें आप ना आलू डाल देना, जो कच्चे आलू हमने लिए हैं। इसे आपको इस तेल में ना फिफ्टी परसेंट तक कुक करना होता है, वो भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तो बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इस तरीके से सब्ज़ी बनाने से ना जो आलू का टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। आलू सब्ज़ी में घुलता नहीं है और टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो बस यहाँ पर आलू का बीच बीच में चलाते हुए तीन से चार मिनट लगते हैं इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तो बस कलर चेंज नहीं करना है और इसी तरीके से बीच में आप इसको चलाते रहना। आप फिर आप देखेंगे ना इसके ऊपर ना एक हल्की सी लेयर आ जाती है। इसका जो मॉइस्चर होता है ना वो इसी में लॉक हो जाता है, तो जो आलू है ना वो घुलता नहीं है। तो बस यहाँ पर आलू हमारे तैयार हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। आपको कलर चेंज नहीं करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा मतलब जितना आप पकाते हो ना आलू का उसका आधा होना चाहिए। एक्स्ट्रा ऑयल हमने निकाल लिया है और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, साथ में तीन से चार पिंच हींग। और इसमें जाएगी, जब ये भुन जाए हींग जीरा तो आधा चम्मच हल्दी। और बस इसे हल्का सा मिक्स करना ताकि ये बेस में ना लगे। और इसमें जो मेथी है ना वो डाल देना। अभी ना आपको ये मेथी दिखेगी ज़्यादा, बड़े बनने के बाद में ना बहुत कम हो जाती है, तो इसमें नमक डाल देना। नमक डालना उस हिसाब से जितना आप सब्ज़ी बना रहे हैं, और ध्यान रखना मेथी बनने के बाद कम हो जाती है ना, तो नमक ज़्यादा नहीं डालना है। बस आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। और इस सब्ज़ी में ना बिल्कुल भी पानी नहीं डालते हैं, मेथी में ना अच्छे अमाउंट में पानी होता है तो वो उसी में पककर तैयार हो जाती है। तो देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ढककर आप इसको थोड़ी देर के लिए पका लेना, दो से तीन मिनट के लिए।
उसके बाद में हम इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, अब ये पूरी तरह से हुई नहीं है, अभी बस हमने इसको दो तीन मिनट ही पकाया है। उसी में आप देख सकती हैं जब हमने इसको स्टार्टिंग में रखा था तो इसका अमाउंट कितना था और अभी कितना रह जाती है। आपको क्या करना है, जो आलू हमने हाफ करके रखा था वो इसमें डाल देना। बस आप इसे इस तरीके से हल्का सा मिक्स कर देना। बस मिक्स करने के बाद में आपको फिर इसे ढककर पकाना है लो फ्लेम पर। अब आपको मेथी और आलू जब तक अच्छे से नहीं पक जाता है तब तक आपको इसे पकाना है। ध्यान रखना आलू अच्छे से पक जाना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकती हैं यहाँ पर ये जो आलू है ये अच्छे से हो गया है। ओवर कुक नहीं करना है सब्ज़ी को। फ्लेम को लो कर देना। अब इसमें हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो ये आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ताकि कलर अच्छा आए, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। यदि आपके पास में अवेलेबल है तो फिर थोड़े से आप चिली फ्लेक्स इसमें डाल देना, जो देखने में भी अच्छे लगते हैं और बाइट्स में भी अच्छे लगते हैं। यहाँ पर हमने डाल दी है दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और अब बस यही मसाले हैं और कुछ नहीं करना है आपको। पर इसे आप अच्छे से मिक्स कर देना ताकि जो मसाले हैं ना वो सभी पर अच्छे से कोट हो जाए। अलग से आपको ना ना कोई मसाला बनाने की ज़रूरत है, ना ही और कुछ भून कर डालने की ज़रूरत है। रेगुलर मसाले हैं पर जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। मसाले डालने के बाद में आठ से दस मिनट तक लो फ्लेम पर भुनने देना, बीच बीच में चला देना ताकि वो बेस में ना लगे। और यदि आपको लगता है ये आपकी पसंद पर डिपेंड करता है, आपको लगता है मेथी इसमें ज़्यादा है आलू कम है, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट इसमें कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर ये हमारी methi aloo की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। हरा धनिया वैसे ज़रूरी नहीं है, मैं थोड़ा सा डाल देते हैं गार्निशिंग के लिए। आप इसे रोटी, पूड़ी, परांठे के साथ में बनाइए। रेगुलर मसाले हैं पर जो टेस्ट होता है ना, देखिए मसाले वही रहते हैं, सबको वो मसाले यूज़ करने का तरीका अलग-अलग रहता है। आप इस तरीके से बनाकर देखिए। आपको मेरी आज की मेथी आलू की सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ में शेयर करना और कमेंट करके बताना आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.